Hello friends, Anil Rattan का आपको प्रेम भरा नमस्कार। दोस्तों, आज फिर मैं आपकी सेवा में हाजिर हूं एक और रोचक टेस्ट मैच के बारे में आज मैं बयान करूंगा। दोस्तों, जहां तक मैं सोचता हूं, ये 1981 में ये एक इंडिया का टूर ऑस्ट्रेलिया गया था एक 3 मैच सीरीज खेलने से पहले। यहाँ पे जो थर्ड टेस्ट मैच मेलबर्न में खेला गया था, वहां ये हुआ था। ये वहां पे दो बहुत ही रोचक हादसे हुए थे जिसका मैं आपको जिक्र करूंगा। इससे पहले जो एक टेस्ट मैच सिडनी में खेला गया था, वो हिंदुस्तान एक पारी और 4 रन से हार गया था, जहां पे ऑस्ट्रेलिया के स्टाइलिश बल्लेबाज ग्रेग चैपल ने एक दोहरा शतक बनाया था। और ये वही मैच था जहां पे हमारे संदीप पाटिल लेन पास्को की बॉल पे हर्ट हो गए थे 76 रन बना के। और सेकंड टेस्ट मैच था जहां पे किम ह्यूज ने भी डबल सेंचुरी मारी थी और ये कुछ ऑस्ट्रेलिया के कप्तान ग्रेग चैपल ने अपनी पारी कुछ लेट डिक्लेयर की थी, उस करके ये मैच ड्रॉ हो गया था। ऑस्ट्रेलिया को टाइम नहीं मिला था इंडिया को आउट करने के लिए। पर दोस्तों, जब ये टेस्ट आया था उस टाइम तक हिंदुस्तान के ऊपर काफी प्रेशर आ गया था, क्योंकि यहां से हिंदुस्तान की टीम से जो हमारे महान सुनील गावस्कर थे, जो 2 टेस्ट हुए थे उसमें ये टोटली फ्लॉप हुए थे, क्योंकि ये सीरीज शुरू होने से पहले ये एक संघर्ष था डेनिस लिली और सुनील गावस्कर के बीच में, जहां पे डेनिस लिली का पलड़ा भारी रहा था। उन्होंने सुनील गावस्कर को कुछ चलने नहीं दिया। ये नहीं था कि चारों पारी में उन्होंने ही इनको आउट दिया था, पर सुनील गावस्कर डोमिनेट रहे थे डेनिस लिली के सामने। जब दोस्तों ये टेस्ट शुरू हुआ तो हिंदुस्तान ने पहले बल्लेबाजी शुरू की थी और हिंदुस्तान इस मैच में सिर्फ 237 रन बना के आउट हो गया था, जिसमें हमारे GR Vishwanath ने 114 स्कोर किया था और संदीप पाटिल ने 23 और सैयद किरमानी ने 25 स्कोर किया था। ऑस्ट्रेलिया की तरफ से महान डेनिस लिली ने 4 विकेट लिए थे और इनके फास्ट बॉलर होते थे लेन पास्को, इन्होंने 3 विकेट लिए और एक इनके स्पिनर थे ब्रूस यार्डली, इन्होंने 2 विकेट लिए थे। जब ऑस्ट्रेलिया ने अपनी पारी शुरू की तो ऑस्ट्रेलिया की तरफ से बेशक जो इनके खास बल्लेबाज थे ये सारे ही रन बना रहे थे, पर इस मैच में अलेन बॉर्डर ने 124, ग्रेग चैपल ने 76 और एक इनके बहुत ही ग्रेट प्लेयर होते थे डग वाल्टर, वो इस सीरीज में खेल रहे थे। उन्होंने 78 स्कोर किया था और अंत में आके डेनिस रोडनी मार्श ने आके काफी अटैकिंग बल्लेबाजी की थी, उन्होंने 45 स्कोर किया था। और यहाँ पे हमारे यहाँ से जो हमारे दिलीप दोषी थे, इन्होंने 3 विकेट लिए थे, करशन घावरी 2 विकेट ले गए थे और शिवलाल यादव ने 2 विकेट लिए थे और संदीप पाटिल ने भी 2 विकेट लिए थे। और यहाँ पे जो था ऑस्ट्रेलिया को 182 की लीड मिल गई थी। जब हिंदुस्तान ने अपनी दूसरी पारी शुरू की तो हिंदुस्तान ने सीरीज में पहली बार सुनील गावस्कर और चेतन चौहान ने एक बहुत कॉन्फिडेंस शुरुआत की थी और इन दोनों ने बहुत ही कॉन्फिडेंस से खेलते हुए पहले विकेट के लिए सेंचुरी पार्टनरशिप में 165 स्कोर कर दिया था। यहीं पर इस मैच का जो खास हाईलाइट था, यहीं एक हादसा हुआ था जो कि अपने आप में एक इतिहास बन गया। जब 165 पे इंडिया का 9 लॉस था और सुनील गावस्कर 70 स्कोर पे बल्लेबाजी कर रहे थे, उस टाइम डेनिस लिली की एक बॉल इनके पैड पे टकराई आके, और वो अंपायर ने सुनील गावस्कर को एलबी आउट दे दिया। हालांकि सुनील गावस्कर ने विरोध करा, उन्होंने बैट अपना दिखाया था कि ये बॉल बैट के साथ मेरे टकराई है। तब तक ऑस्ट्रेलियन प्लेयरों का जैसे स्वभाव होता है, इन्होंने बड़े जोश खरोश से अपील की और डेनिस लिली का तो एक अपना स्टाइल ही होता था एलबी आउट कराने का। तो डेनिस लिली इनके पास आए, उन्होंने इनके पैर की तरफ, आप अगर वीडियो देखेंगे, इशारा करा और कुछ उन्होंने ऑस्ट्रेलियन इंग्लिश जो वो गालियां भी देते हैं और ये बड़ा जबरदस्त, बड़े अग्रेसिव है। इन्होंने कुछ सुनील गावस्कर को ऐसे बातें बोली, सुनील गावस्कर अपना आपा खो बैठे और ये वापिस चल पड़े और ये अपने साथ चेतन चौहान को भी वापिस ले आए। बेशक उस समय चेतन चौहान जो थे वो 85 पे भी वो भी बल्लेबाजी कर रहे थे। तो ये जब वापिस लेके जा रहे थे तो जिस अंपायर ने इनको एलबी आउट दिया था उन्होंने इनको वार्निंग दी थी कि अगर आप मैदान छोड़ के चले जाओगे तो आप ये टेस्ट भी हार जाओगे। पर सुनील ने कुछ परवाह नहीं करी, कुछ ये बोलते हुए आ रहे थे वापस और वहां से कुछ ऑस्ट्रेलिया के प्लेयर भी आपस में खड़े होकर कुछ डिस्कशन ऐसे कर रहे थे इनके जाने का, उनको भी एक झटका सा लगा और क्राउड था। और जो कमेंट्री करने वाले थे, अगर आप वीडियो देखेंगे, कमेंट्री करने वाले जहां पे Bill Lawry, Ian Chappell, Tony Greig या और रिची बेनो थे, ये भी हमारे सुनील गावस्कर की फेवर ले रहे थे, लोगों को बता रहे थे कि नहीं बॉल की जो आवाज है ये वो थंब की आवाज नहीं है, वो टक की आवाज आई है कि जब बॉल बैट के साथ टकराती है, जब बॉल अगर पैड के साथ टकराती है तो थंब की आवाज आती है, पर बैट के साथ अगर टकराएगी बॉल तो टक की आवाज आती है। खैर वहां से हमारे जो टीम के मैनेजर थे दुरानी दुरानी होते थे, ये तब तक ग्राउंड में एंटर हो गए थे। तो इन्होंने आके एक बड़ी सूझ वाला कदम उठाया। इन्होंने वहां पे चेतन चौहान को रोका और दिलीप वेंगसरकर को इन्होंने बल्लेबाजी करने के लिए भेज दिया यहाँ पे, और सुनील गावस्कर वापिस चले गए। फिर उसके बाद जब हिंदुस्तान ने कुछ कॉन्फिडेंस से खेल ही रहे थे, तब यहाँ पे चेतन चौहान ने 85, दिलीप वेंगसरकर ने 41, गुंडप्पा विश्वनाथ ने 30, संदीप पाटिल 36 स्कोर करा। इंडिया ने 324 स्कोर किया था, जहां पे डेनिस लिली ने 4 विकेट लिए थे, लेन पेस्को 2 और ब्रूस यार्डली 2 विकेट ले गए थे। अब यहां पे ऑस्ट्रेलिया को सिर्फ 143 रन चाहिए थे और ये अगर जीत जाता 2-0 से सीरीज ऑस्ट्रेलिया जीत जाता यहाँ पे। पर यहाँ क्या हुआ कि विकेट जो था वो काफी खराब हो गया था। पर यहाँ दुर्भाग्य हिंदुस्तान का ये था कि जो कपिल देव थे वो इंजर्ड हो रखे थे, दिलीप दोषी भी इंजर्ड थे और हमारे शिवलाल यादव थे, इनके पैर का अंगूठा ही फ्रैक्चर हो गया था, ये तो चलने की पोजीशन में नहीं थे, ये बल्लेबाजी भी नहीं कर पाए थे। तो पर विकेट जो था वो बहुत ही खराब हो गया था। पर यहाँ पे करशन घावरी जो कि अच्छे फास्ट बॉलर थे, इन्होंने जब बॉलिंग की तो इनका साथ संदीप पाटिल ने बॉलिंग में साथ दिया था। पर यहाँ पे हमारे करशन घावरी ने यहाँ के इनके जॉइंट डायसन होते थे ओपनर, उनको इन्होंने 10 पे आउट कर दिया था। और जब अगले in form batsman Greg Chappell बल्लेबाजी करने आए थे तो इन्होंने लगातार बॉलों में उनको भी 0 पे आउट किया था। जब ये चौथा मैच जब खत्म हुआ था उस समय ऑस्ट्रेलिया के 24 for 3 wicket उनके डाउन हो गए थे। यहाँ पे हालांकि दबाव बेशक ऑस्ट्रेलिया पे था, पर हिंदुस्तान अच्छी पोजीशन में नहीं था, लग नहीं रहा था कि अभी भी हिंदुस्तान जीत सकता है, क्योंकि उनके पास अभी भी Allan Border, Kim Hughes, Doug Walter और रोडनी वाल्श बल्लेबाज थे। ये कोई बड़ा स्कोर नहीं था स्कोर बनाना। पर बहरहाल अगले दिन हमारे कपिल देव कुछ पेन किलर इंजेक्शन लेके और दिलीप दोषी भी आ गए और इस मैदान में उस समय कपिल देव ने वाकई अपनी लाइफ का स्पेल डाला था और वो 5 विकेट ले गए थे। और यहाँ पे दिलीप दोषी ने भी कोई 2 विकेट ले लिए थे उन्होंने यहाँ पे भी आके। और इस पारी में वो एकदम से ऑस्ट्रेलिया 85 पे ऑल आउट हो गया था और हिंदुस्तान 59 से ये सीरीज जीत गया था। और ये पहली बार हुआ था हिंदुस्तान ने ऑस्ट्रेलिया में जाके ऑस्ट्रेलिया में सीरीज जो थी वो ड्रॉ कर दी थी। जहां तक मैं सोचता हूं ये जो विक्ट्री हिंदुस्तान की थी ये मेरे विचार से आज तक की सबसे ग्रेटेस्ट विक्ट्री मेरे अपनी नॉलेज में मैं कह सकता हूं जो हिंदुस्तान ऑस्ट्रेलिया में जीता था, एक तो ऑस्ट्रेलिया में जाके ऑस्ट्रेलिया में पहली बार इंडिया ने जो सीरीज को था ड्रॉ किया था। और दोस्तों इससे पहले 1976 में भी एक टेस्ट मैच हिंदुस्तान वेस्ट इंडीज में जाके जीत गया था, जहां पे हिंदुस्तान को 406 रन बनाने थे, तब भी हिंदुस्तान वो मैच 6 विकेट से जीत गया था। और इस मैच में एक परंपरा ये रही कि जब यहाँ पे गुंडप्पा विश्वनाथ ने 114 रन बनाए थे, हालांकि हिंदुस्तान का उस समय हालत जो थी खराब थी, हम लोग जब जो भी हिंदुस्तानी सोचते थे, ये मेरे ख्याल से गुंडप्पा विश्वनाथ ने कुल मिला के 14 सेंचुरियां बनाई हैं और ये मेरे ख्याल से इनकी 12वीं सेंचुरी थी। पर फिर भी जो एक हमारा अंधविश्वास था कि गुंडप्पा विश्वनाथ जिस टेस्ट में भी शतक बनाते थे वो हिंदुस्तान कभी हारता नहीं था। दोस्तों एक आपसे मैं रिक्वेस्ट करना चाहूंगा, आप मेरे इस चैनल को काफी व्यूज तो काफी आते हैं, मेरी आपसे रिक्वेस्ट है आप इस मेरे चैनल को लाइक करें, share करें, कमेंट्स करें और सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले एक और रोचक किस्से के साथ, तब तक anil rattan का नमस्कार।